Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. Punjab National Bank recruitment apprenticeship recruitment 2024 को इस वीडियो में हम कवर करेंगे। इसका notification रिलीज हो गया है एंड टोटल जो वैकेंसीज हैं सत्ताईस सौ, दो हज़ार सात सौ वैकेंसीज हैं एंड सभी राज्यों में भर्ती रहेगी। All states means all India में, और आपको आपके स्टेट में Panjab National Bank में ये जो वर्क है या जॉब है अप्रेंटिसशिप के लिए आपको यहाँ पर पोस्टिंग मिल जाएगी। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं एंड मैं अगर बात करूं कि इसमें अप्लाई कौन कर सकता है, तो यहाँ मैं आपको क्वालिफिकेशन आपको क्लियर कर देती हूँ। एज क्राइटेरिया वगैरह हम आगे notification में कवर करेंगे। तो यहाँ जो वैकेंसीज हैं इनके लिए एनी ग्रेजुएट कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन आपने किया हुआ है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ओके, तो चलिए अभी हम इसका notification देख लेते हैं। सो, यहाँ पर आप देख रहे हैं Punjab National Bank and applications are invited from Indian citizen for engagement as apprentices under uh, under Apprentice Act 1961. Okay, total vacancy देखिए सत्ताईस सौ, दो हजार सात सौ टोटल वैकेंसीज हैं। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 30 जून से स्टार्ट हो गए हैं। लास्ट डेट इसकी 14 जुलाई है। चौदह जुलाई तक आप इसमें अप्लाई करेंगे। अब इसमें आपका जो सिलेक्शन है वो एग्जामिनेशन के बेस पर होगा। ऑनलाइन एग्जामिनेशन आपका होगा। 28 जुलाई 2024 को आपका एग्जामिनेशन रहेगा। Hard copy of application and other documents not to be send to this office. तो अदर डॉक्यूमेंट या हार्ड कॉपी आपको नहीं करना है यहाँ पर सेंड, सिर्फ ऑनलाइन आपको अप्लाई यहाँ पर कर देना होगा। ऑफिशियल वेबसाइट आप देख रहे हैं, यहाँ पर ये ऑफिशियल साइट दी गई है, इस पर जाकर के आप इसमें ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। लिंक एक्टिव हो चुकी है क्योंकि 30 जून से एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं। सभी स्टेट्स में vacancy है, तो आप यहाँ पर सर्कल वाइज एंड स्टेट देख सकते हैं। टोटल vacancy किस स्टेट में, किस सर्कल में, किस कैटेगरी के कैंडिडेट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं। छत्तीसगढ़ में आप देख सकते हैं यहाँ पर बिलासपुर, रायपुर, ठीक है, सब टोटल यहाँ पर दिया गया है। ओके, एंड इसी तरह से दिल्ली में आप देख सकते हैं east Delhi, north Delhi, south Delhi, west Delhi, total 178 हैं। तो आप यहाँ पर टोटल, अब जैसे हरियाणा में 226 टोटल vacancy है एंड uh, लद्दाख, मध्य प्रदेश में 133 टोटल वैकेंसीज हैं, महाराष्ट्र में 145 vacancy हैं, राजस्थान में 206 vacancy हैं। तो आप सभी स्टेट्स का यहाँ पर देख लीजिए। उत्तर प्रदेश में टोटल यहाँ पर उत्तर प्रदेश, एक मिनट, 561 vacancy है उत्तर प्रदेश में। सबसे ज़्यादा मुझे लग रहा है यूपी में vacancy ये आई हुई है। ठीक है, तो आप अपने स्टेट के हिसाब से, सर्कल के हिसाब से यहाँ पर देख सकते हैं। टोटल 2700 है। कैटेगरीज वाइज आप किस कैटेगरी में कितनी वैकेंसीज हैं वो आप यहाँ पर देख पाएंगे। इंडियन सिटीजन अप्लाई कर सकते हैं, किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो। एज क्राइटेरिया आपका मिनिमम 20 रखा गया है और मैक्सिमम 28 है।
20 से 28 साल है और 30 जून 2024 से आपकी एज काउंट की जाएगी। अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हैं, इन कैटेगरीज में अगर आप आते हैं तो आपको एज रिलैक्सेशन यहाँ पर मिल जाएगा। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट भी अप्लाई कर सकते हैं, उनके लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं तो इनको आप रीड आउट करेंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन, तो यहाँ पर graduate degree in any discipline from any institute, college, university recognised approved by government. तो यहाँ ग्रेजुएट अगर आप हैं किसी भी डिसिप्लिन में आप अप्लाई कर सकते हैं। आपका रिजल्ट 30 जून 2024 तक आपको डिक्लेयर हो जाना चाहिए, वही यहाँ पर अप्लाई करेंगे। The candidate applying for training seats of a particular state should be proficient reading, writing, speaking local language. आपको पता है बैंक में जब भी वैकेंसीज आती हैं तो वहाँ पर लोकल लैंग्वेज का मेन रहता है। आप जिस जोन से अप्लाई कर रहे हैं वहाँ की लोकल लैंग्वेज आपको आनी चाहिए। तो यहाँ भी आप ये ध्यान रखेंगे, आप जिस जोन से अप्लाई कर रहे हैं, जिस स्टेट से अप्लाई कर रहे हैं, वहाँ की जो लोकल लैंग्वेज है वो आपको पढ़ना लिखना आना चाहिए। Okay, and duration of training, तो यहाँ आपकी जो ट्रेनिंग है, क्योंकि अप्रेंटिसशिप है तो यहाँ आपकी जो ट्रेनिंग है 50 वीक्स की रहेगी, ऑन द जॉब ट्रेनिंग यहाँ पर रहेगी। And, uh, the 1 year training will include, include 2 week basic training and 50 week on the job training. तो एक साल की यहाँ पर ये आपकी पूरी ट्रेनिंग रहेगी। एंड इस स्टाइपेंड यहाँ पर आपको दिया जाएगा। अगर आप रूरल या सेमी अर्बन एरिया में हैं तो 10,000 रहेगा, अर्बन एरिया में अगर आप हैं तो 12,000 रहेगा पर मंथ। और अगर मेट्रो सिटी में अगर आपकी जॉब होती है, आपकी जो apprentice ट्रेनिंग के लिए आपको जो मिलता है, तो आपको 15,000 रुपये पर मंथ यहाँ पर दिया जाएगा। अदर बेनिफिट्स आपको क्या रहेंगे वो आप यहाँ पर देख सकते हैं। ओके, तो अप्लाई अगर आप करना चाहें कर दीजिए। और यहाँ पर आप देख लीजिए एप्लीकेशन फीस जो रहेगी वो भी यहाँ पर दी गई है। पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट के लिए 472 रहेगी, फीमेल एससी एसटी के लिए 708 रहेगी, जनरल ओबीसी मेल कैंडिडेट के लिए 944 यहाँ पर रहेगी। सिलेक्शन प्रोसीजर में ऑनलाइन रिटर्न एग्जामिनेशन होगा जो 28 जुलाई को आपका एग्जामिनेशन है। एमसीक्यूज टाइप्स रहेगा, इसमें आपके एक क्वेश्चन के 4 ऑप्शन आपको दिए जाएंगे, जो सही होगा वो आपको टिक करना होगा। जनरल या financial awareness, general English, quantitative aptitude, computer knowledge से क्वेश्चन आएंगे। सभी से 25 25 क्वेश्चंस रहेंगे, टोटल 100 क्वेश्चन, 100 मार्क्स, 60 मिनट की टाइमिंग। हिंदी और इंग्लिश ये दो लैंग्वेजेस हैं जिसमें आप एग्जाम दे सकते हैं। जो भी आप देना चाहें किसी एक लैंग्वेज को आप चूज कर लेंगे और उसमें आप एग्जाम दे सकते हैं। ओके, एंड टेस्ट आपका लोकल लैंग्वेज का टेस्ट जरूर होगा, तो याद रखिएगा आप। सो, अगर आप इंटरेस्टेड हैं बैंक से अप्रेंटिसशिप अगर आप करना चाहते हैं तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन स्टार्ट हो गए हैं, graduate candidate are eligible. Video अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा। Thank you.